नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे मार्बल के फ्लोरिंग के बारे में। यदि आप अपने घर में मार्बल का फ्लोरिंग करना चाहते हैं, मार्बल का काम करना चाहते हैं, तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि मार्बल का जो फ्लोरिंग है वो कैसे करते हैं, वहाँ पे काम करने का तरीका क्या है, सही काम कैसे करना है, वहाँ पे मटेरियल का यूज़ करना है, सभी जो पूरा डिटेल है वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। दोस्तों हम चलते हैं डायरेक्टली साइट पे और वहाँ पे पूरा डिटेल में देख लेते हैं।
सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देखिएगा, ये जो मार्बल है कुछ इस तरह से वहाँ पे साइड पे अनलोडिंग किया जाता है। मार्बल का जो साइज़ वो बड़ा होता है, लगभग नौ फीट बाय साढ़े छः फीट का यहाँ पे जो मार्बल है वो उसका साइज़ है नौ बाय साढ़े छः फीट का। और इसे काटा जाता है, जो भी हमारा साइज़ है उसी हिसाब से हमें फिटिंग करने के लिए वहाँ पे उसे काटा जाता है। तो कुछ इस तरह से वहाँ पे अनलोडिंग करते हैं। और सभी जो मार्बल है उस मार्बल पे सीरियल नंबर होते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिएगा, ये सभी जो है वो सीरियल नंबर हैं। इस मार्बल पे सभी जो फिगर हैं वो वहाँ पे हमें मिलाने के लिए, वहाँ पे अच्छी तरह से फिटिंग करने के लिए, एक जैसा फिटिंग दिखने के लिए वहाँ पे उस पर सीरियल नंबर होते हैं। उसी हिसाब से हमें वहाँ पे जो फिटिंग है वो करना ज़रूरी होता है। जब भी आप वहाँ पे वर्किंग करते हो, एक्चुअली जब फिटिंग करते हो तो वहाँ पे उसका जो फिगर है वो मिलना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, ये चीज़ याद रखिएगा। यदि आपका फिगर जो नहीं मिलता है तो आपका फ्लोरिंग जो है वो दिखने में कुछ अलग ही दिखता है दोस्तों, इसलिए वहाँ पे फिगर उसका जो मिलना है वो बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद हम देखेंगे अब फिटिंग कैसे किया जाता है। जब भी हम फिटिंग करते हैं उस वक्त उसका जो शुरुआत है वो हमें याद रखना है कि जो भी हमारा पीसीसी है नीचे का, जो भी हमारा फ्लोरिंग के लिए पीसीसी किया जाता है, उसके ऊपर जो भी लूज़ मटेरियल है वो हमें सब निकाल देना है। यहाँ पे देखिएगा वही काम यहाँ पे चल रहा है, जो भी लूज़ मटेरियल है वो सभी निकाल देना है। प्रॉपरली हमारा जो भी सरफेस है वो क्लीन कर देना है। उसे साफ़ सुथरा हमें कर देंगे तो हमारा जो फिटिंग है वो वहाँ पे प्रॉपरली और बहुत ही बेहतरीन वहाँ पे हो जाता है। यह हमारा क्लीनिंग हो गया। क्लीनिंग होने के बाद हमें क्या करना है, वहाँ पे लेवलिंग करना है। जो भी हमारा लेवल है वो निकालना है। फ्लोरिंग का सभी जो लेवल है वो एक होना चाहिए, सभी फ्लोरिंग एक लेवल में हमें वहाँ पे होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो अब हम यहाँ पे जैसे कि देख रहे हैं, ये इस तरह से वहाँ पे सभी जो फ्लोरिंग का जो एक लेवल है वो मार्किंग किया जाता है दीवारों पे। सभी वहाँ पे जो भी हमारा मार्किंग है वो करके लेना है हमें दीवारों पे, और इसी हिसाब से हमारा फ्लोरिंग का जो हाइट है वो तय कर देना है। मैंने एक वीडियो बनवाया हुआ है फ्लोरिंग का जो लेवल है वो कैसे निकालें, वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, उसमें आपको पूरा वहाँ पे डिटेल जानकारी मिल जाएगी दोस्तों। ओके, तो फ्लोरिंग का जो लेवल है वो हम निकाल लेते हैं। फ्लोरिंग का लेवल निकालने के बाद हमें क्या करना है, वहाँ पे माचन कर देना है। सभी जो रेती है, बालू है, वो नीचे हमें वहाँ पे डाल देना है फ्लोरिंग के लिए। देखिएगा कुछ इस तरह से हमें वहाँ पे प्रॉपरली नीचे सभी एक लेवल में बालू डाल देना है और लाइन दोरे का यूज़ करके हमें वहाँ पे उसका लेवल निकालना है। जो भी हमारा फ्लोरिंग का हाइट है वो हमने सभी जगह पे मार्किंग तो किया हुआ है।
उस मार्किंग के हिसाब से हमें वहाँ पे लाइन डोरी लगवा देनी है और लाइन डोरी लगवाने के बाद उसी हिसाब से हमें वहाँ पे माचन कर देना है। जो भी हमारा नीचे का बालू है वो अच्छी तरह से वहाँ पे प्रॉपरली लेवल में करना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि हमारा जो बालू है वो आसानी से उस मार्बल को पकड़ सके। माचन का सभी लेवल प्रॉपर होने के बाद हमें वहाँ पे क्या करना है, नीचे जो क्या है कि जो भी हमारा मार्बल वहाँ पे रखा हुआ है उसे उठाना है और उसके नीचे वहाँ पे वाइट सीमेंट यूज़ करके उसे फिक्स कर देना है। तो यहाँ पे देखिएगा जो लेवल है वो किस तरह से वहाँ पे निकाला जाता है। लाइन डोरी का प्रॉपर यूज़ कीजिएगा, बॉटम पट्टी का यूज़ कीजिएगा, ताकि आपका सभी जो लेवल है वो बेहतरीन और प्रॉपर वहाँ पे आपको वहाँ पे मिले। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप जो फिटिंग है वो कैसे करते हैं। जो भी पीस का जो साइज़ है वो आपके ऊपर डिपेंड रहता है। आप वहाँ पे पाँच फीट बाई छः फीट का ले सकते हैं, छः फीट बाई सात फीट का ले सकते हैं। जो भी बड़ा साइज़ रहेगा वहाँ पे आपको वर्क करने में दिक्कतें आती हैं। आप नॉर्मली चार फीट बाई पाँच फीट या पाँच फीट बाई छः फीट का आप वहाँ पे पीस का जो साइज़ है, जो भी मार्बल का जो साइज़ है वो आप वहाँ पे रख सकते हैं। ओके, तो देखिएगा किस तरह से लाइन डोरी में वहाँ पे काम किया जाता है। लाइन डोरी गलत हो गई तो आपका जो पूरा काम है वो गलत हो जाएगा। ये जो वर्कर है वो कुछ अलग ही वर्कर है। जो हमारा टाइल फिटिंग वर्कर करते हैं वो वर्कर मार्बल का काम नहीं करते। मार्बल का काम करने के लिए बस स्पेशली वर्कर वहाँ पे आपको प्रोवाइड करने बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, ताकि आपका जो काम है वो बेहतर क्वालिटी का और अच्छे क्वालिटी का वहाँ पे हो सके। तो देखिएगा कुछ इस तरह से वहाँ पे हैमरिंग किया जाता है। जब मार्बल वहाँ पे फिटिंग करते हैं उसमें कोई एयर ना रहे, जो भी हमारा फिटिंग वो प्रॉपर हो सके, जो वाइट सीमेंट है वो जो बालू है उसे मार्बल को अच्छी तरह से पकड़ ले हैं, इसलिए हमें वहाँ पे उसे हैमरिंग करना बहुत ही ज़रूरी होता है। और दूसरी बात यहाँ पे देखिएगा जो भी फिगर है उसी हिसाब से हमें वहाँ पे जो वर्क है वो करना बहुत ही ज़रूरी है। देखिएगा ये हमारा फिगर यहाँ पे मिलता है, सीरियल नंबर यहाँ पे मिलता है, इसलिए वर्कर ने यहाँ पे कुछ इस तरह से मार्किंग किया हुआ है। इस मार्किंग के साथ हम आसानी से समझ सकते हैं कि ये जो सीरियल नंबर है वो एक साथ जुड़ने वाला वहाँ पे रहेगा। तो देखिएगा जो हमारा मार्बल है उसके नीचे कुछ इस तरह से जो वाइट सीमेंट का यूज़ किया जाता है। नीचे हमारा जो भी बालू है उसमें सबसे पहले सीमेंट डाला जाता है, ब्लैक सीमेंट। और ब्लैक सीमेंट डालने के बाद मार्बल के नीचे प्रॉपर जो भी हमारा मार्बल है वहाँ पे प्रॉपर जो भी हमारा जॉइंट है उसके साथ ही नीचे भी वहाँ पे वाइट सीमेंट का यूज़ किया जाता है। जो भी मार्बल का आपका कलर है उसी हिसाब से हमें वहाँ पे जो भी मटेरियल है वो यूज़ करना होता है, ताकि हमारा जो मार्बल का जो जॉइंट है वो भी वहाँ पे आसानी से नहीं दिखना चाहिए। जॉइंट भी आपको आसानी से नहीं दिखता है। मैंने एक वीडियो बनवाया हुआ है जो भी फिटिंग के बारे में, मार्बल की फिटिंग के बारे में। मार्बल का जो काम है वो बेहतरीन क्वालिटी का होता है, वहाँ पे आसानी से जॉइंट भी नहीं दिखता है। जो भी जॉइंट है, दो पीस के जॉइंट वो भी नहीं दिखते हैं। यहाँ पे देखिएगा जो अरल डाइट नाम का जो केमिकल आता है वो वहाँ पे जॉइंट पे लगवाते हैं, ताकि आपके जो जॉइंट है वो आसानी से वहाँ पे नहीं दिखने चाहिए। देखिएगा अरल डाइट के दो केमिकल है वो वहाँ पे प्रॉपरली मिक्स करने हैं और उसमें क्या करते हैं, कुछ इस तरह से वहाँ पे स्टेनर मिक्स किया जाता है। जो भी वाइट वाला रहेगा, रेड वाला रहेगा, सभी जो कलर का, जो भी कलर का मिश्रण करके वहाँ पे प्रॉपरली जो भी हमारा मार्बल का कलर है उसी हिसाब से वहाँ पे उसका शेड बनवाया जाता है। और वो शेड बनवाने के बाद उसे क्या करते हैं, जो भी हमारे मार्बल के जॉइंट है उसमें फिल किया जाता है, ताकि आपको जो जॉइंट है वो आसानी से वहाँ पे बाद में नहीं दिखते हैं। देखिएगा जो भी मार्बल का कलर है उसी हिसाब से उन्होंने वहाँ पे जो पेस्ट है वो बनवाया हुआ है। तो कुछ इस तरह से बेहतरीन काम किया जाता है दोस्तों। इसी तरह के काम करने के लिए जो वर्कर है वो बेहतर क्वालिटी के और स्किल वाले वर्कर वहाँ पे होने बहुत ही ज़रूरी है। मैंने एक वीडियो बनवाया हुआ है, वहाँ पे आपको पता है कि आपको काम करना होगा तो आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं। आपके पास वर्कर नहीं होंगे तो हम आपको वहाँ पे वर्कर प्रोवाइड करके देंगे, लेकिन आपका जो काम है वो अच्छी क्वालिटी का ज़रूर कीजिएगा दोस्तों।
ओके, तो चलिए दोस्तों, इसी तरह के सिविल रिलेटेड वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं दोस्तों। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी के साथ बेल आइकॉन भी जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।